नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel nine school of knowledge पर। दोस्तों, हमने जो ncert की जो gk के क्वेश्चंस की series शुरू की है class 6 से लेकर क्लास 12 तक की, आज हम उसमें कक्षा 11 की जो व्यवसाय अध्ययन यानी कि जो Business Study की बुक है उसके अंदर से जो important questions बनते हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। पहले है इसमें भारत से मसाले के व्यापार में उपयोग किए गए पूर्व और पश्चिम को जोड़ने वाले समुद्री मार्ग को मसाला मार्ग के रूप में जाना जाता था। देशीय एवं बहुदेशीय कंपनियों को भारत में निर्माण कार्य प्रोत्साहित करने हेतु भारत सरकार द्वारा 25 सितंबर 2014 को मेक इन इंडिया की शुरुआत की गई। कोका कोला की शुरुआत हुई, कब हुई थी? 8 मई 1886 को एटलांटा जर्जी जॉर्जिया से हुई थी। डॉक्टर जॉन स्मिथ पेम्बर्टन ने, जो एक स्थानीय औषधि निर्माता था, उन्होंने कोका कोला के नाम से शरबत बनाया था। अठारह सौ बानवे में कैंडलर ने द कोका कोला कॉरपोरेशन के नाम से एक कंपनी का गठन किया। नवीन लघु उद्योग नीति लागू की गई उन्नीस सौ इक्यानवे में। भारतीय औद्योगिक वित्त निगम आईएफसीआई की स्थापना औद्योगिक वित्त निगम अधिनियम उन्नीस सौ अड़तालीस के अंतर्गत जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस में एक संवैधानिक निगम के रूप में हुई थी। राज्य वित्त निगम यानी स्टेट फाइनेंस कॉरपोरेशन की स्थापना प्राधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के तहत हुई। भारतीय औद्योगिक साख एवं विनियोग निगम यानी आईसीआईसीआई की स्थापना 1955 में कंपनी अधिनियम के अंतर्गत एक कंपनी के रूप में हुई थी। भारतीय औद्योगिकी विकास निगम आईडीबीआई की स्थापना औद्योगिक विकास बैंक अधिनियम उन्नीस सौ चौंसठ के अंतर्गत उन्नीस सौ चौंसठ में की गई थी। जो यूटीआई यानी यूनिट ट्रस्ट ऑफ इंडिया भारतीय यूनिट ट्रस्ट की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ चौंसठ में। भारतीय जीवन बीमा निगम एलआईसी की स्थापना उन्नीस सौ छप्पन में एलआईसी अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के अंतर्गत उन्नीस सौ छप्पन में तत्कालीन दो सौ पैंतालीस बीमा कंपनियों के राष्ट्रीयकरण के पश्चात की गई थी। भारतीय औद्योगिक निवेश बैंक लिमिटेड का उन्नीस सौ पचासी में पुनर्गठन कर इसका नाम भारतीय औद्योगिक पुनर्गठन बैंक कर दिया तथा उन्नीस सौ सतानवे में इसका नाम फिर से बदलकर भारतीय औद्योगिक निवेश बैंक कर दिया गया। राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक यानी नाबार्ड की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ बयासी में। राष्ट्रीय लघु उद्योग निगम स्थापित किया गया 1925 में, और सॉरी उन्नीस सौ पचानवे में। परंपरागत उद्योगों के पुनरुद्धार हेतु निधि योजना यानी स्फूर्ति प्रारंभ की 2005 में।
जिला उद्योग केंद्र प्रारंभ किए गए एक मई उन्नीस सौ अठहत्तर को। भारत सरकार ने माल एवं सेवा कर यानी GST good and service tax लागू किया एक जुलाई 2017 को। उपभोक्ता सहकारी भंडार स्थापित करने के लिए कितने सदस्य न्यूनतम आवश्यक हैं? दस। भारतीय व्यापार प्रोन्नति संगठन यानी आईटीपीओ की स्थापना भारत सरकार के वाणिज्य मंत्रालय द्वारा कंपनी अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के अंतर्गत जनवरी उन्नीस सौ बानवे में की गई थी। इसका मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में। भारतीय विदेश व्यापार संगठन की स्थापना हुई उन्नीस सौ तिरसठ में। भारतीय पैकेजिंग संस्थान की स्थापना हुई उन्नीस सौ छियासठ में। राज्य व्यापार संगठन की स्थापना हुई उन्नीस सौ छप्पन में। आईएमएफ यानी अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, यह विश्व बैंक के बाद दूसरा अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। आईएमएफ जो उन्नीस सौ पैंतालीस में अस्तित्व में आया, उसका मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में स्थित है। विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ ब्रेटन वुड्स सम्मेलन में भाग ले रहे सदस्य देशों ने ऊंचे शुल्क सीमा एवं उस समय लागू अन्य दूसरे प्रकार के प्रतिबंधों से मुक्त करने के लिए एक व्यवस्था की। यह व्यवस्था शुल्क एवं व्यापार का साधारण समझौता यानी general agreement for tariffs and trade यानी जी ए डबल टी गेट कहलाया। गेट है जो एक जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को अस्तित्व में आया था और दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे तक कार्यरत रहा। गैट को विश्व व्यापार संगठन में परिवर्तित कब किया गया? एक जनवरी उन्नीस सौ पचानवे में। इसका मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। मतलब कि कि जो ये डब्ल्यू टी है शुरू में गेट था, ये उन्नीस सौ पचानवे में डब्ल्यू टी ओ बनाया गया। तो ये थे महत्वपूर्ण क्वेश्चंस जो कक्षा ग्यारह की जो पुस्तक बिज़नेस स्टडी से लिए गए हैं। अगर video अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें, video को लाइक करें। धन्यवाद। जय हिंद।